जय श्री कृष्णा दोस्तों, आज हम बनाएँगे लौकी से एकदम हेल्दी और टेस्टी नाश्ता, वो भी बहुत कम तेल में। इसे आप बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं, सुबह के ब्रेकफास्ट में या फिर शाम के नाश्ते में इसे खा सकते हैं। ये एकदम मज़ेदार नाश्ता है, इसे आप बिना तेल में बनाएँ हेल्दी तरीके से। इसे आप वेट लॉस में भी खा सकते हैं, है ना मज़ेदार का रेसिपी। लौकी तो बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, तो इसे आप अपने बच्चों के लिए, घर पे बड़ों के लिए, सभी के लिए बनाए, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। और जो भी आपके घर में लौकी नहीं खाते हैं वो भी खाना स्टार्ट कर देंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कटोरी सूजी लेंगे। तो सूजी हम बारीक वाला लिए हैं और हम इसे एक बोल में डाल देंगे। डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे आधी कटोरी ताज़े फ्रेश दही। तो दही ज़्यादा खट्टी नहीं लेनी है, तो इस तरह से हम आधी कटोरी दही लेंगे, साथ में हम आधी कटोरी पानी ले ले रहे हैं। ध्यान रहे एक कटोरी सूजी में हम आधी कटोरी दही डाले हैं, आधी कटोरी हम पानी डालेंगे। और दही और पानी डालने के बाद सूजी के साथ में हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है इसे। तो ज़्यादा पानी इसमें हमें नहीं डालना है, ध्यान रहे नाप कर ही डालें इसे जब भी नाश्ते को बनाए। तो इस तरह से हम आधी कटोरी पानी, आधी कटोरी दही डाल के पहले अच्छे से सूजी के साथ में मिक्स करके इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ते हैं और फिर हम इस नाश्ते को बनाते हैं। तो थिकनेस आप देख सकते हैं, इतना ही गाढ़ा ही रखना है हमें इस बैटर को, ज़्यादा पतला नहीं करना है। और हम इसे ढक के छोड़ देंगे 10 मिनट के लिए, तब तक हम आगे की तैयारी कर लेंगे। तो इसे हम ढक कर साइड में कर लेते हैं, फिर हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो हम एक ताज़ी फ्रेश लौकी लेंगे। तो इस तरह से हम एक एकदम सॉफ्ट सा हम लौकी लिए हैं, वजन से हमारा एक के जी का लौकी होगा। तो इस तरह से हम लौकी को अच्छे तरीके से पहले कट कर लेंगे। तो हमें इतना लौकी की ज़रूरत नहीं है, 300 ग्राम लगभग हम लौकी को लेंगे। तो हम बीज से इसे कट कर ले रहे हैं और आप देख सकते हैं बीज वाला हमारा लौकी नहीं है, एकदम सॉफ्ट सा हम लौकी लिए हैं और इसे हम अच्छे से छील के धोकर साफ़ कर लिए हैं और फिर इसे हम दो टुकड़ों में कट कर लिए हैं। आप देख सकते हैं, अगर आपका बीज वाला लौकी है तो आप बीज को निकाल दें, फिर इसे ग्रेट करें। अब हम इस लौकी को अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। तो हम मोटे वाले साइड से इसे ग्रेट कर ले रहे हैं। दोनों टुकड़ों को हम अच्छे तरीके से ग्रेट कर लेंगे। आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से हमारा लौकी जो है ग्रेट हो चुका है। और हम साइड साइड से बीज को, जो छोटा छोटा बीज है उसे निकाल दे रहे हैं। ये बाहर निकल जाता है ग्रेट करते समय, बहुत ही आसानी से निकल जाता है बीज, जो भी रहता है वो भी निकल जाता है। तो अब हम लौकी को एक कटोरी में नाप कर फिर डालेंगे। तो जितना हम सूजी लिए थे उतना ही लौकी लेंगे। तो एक कटोरी हम सूजी लिए थे, तो इस तरह से हम लौकी को ले लेंगे। लौकी का पानी को हम नहीं निचोड़ रहे हैं। और जब आपको नाश्ता बनाना हो तभी आप लौकी को ग्रेट करें, पहले से ग्रेट करके रखेंगे तो लौकी जो है काली पड़ जाएगी। तो नाश्ता बनाने वक्त ही लौकी को ग्रेट करें और इसे नाप कर ही डालें। तो इस तरह से हम एक कटोरी सूजी लिए हैं तो एक कटोरी हम लौकी लिए हैं। तो अब हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो एक पैन लेंगे, उसमें हम दो चम्मच ऑयल डालेंगे छोटे चम्मच से। उसमें हम आधी चम्मच, जब हमारा ऑयल गर्म हो जाए तो आधी चम्मच हम जीरा डाल ले रहे हैं, आधी चम्मच हम राई डालेंगे और दो से तीन पिंच हम हींग डालेंगे और इसे हम चटकने देने देंगे पाँच से छः सेकंड के लिए। ज़्यादा इसे हमें नहीं भूनना है, नहीं तो करवा हो जाएगा। और साथ में हम डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, एक इंच अदरक का टुकड़ा हम अच्छे से ग्रेट कर लिए थे उसे डाल ले रहे हैं और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ को मैं रफली चॉप कर ली थी, इसे डाल ले रही हूँ।
डालने के बाद अब हम इसे पाँच से छः सेकंड के लिए अच्छे तरीके से भून लेंगे लहसुन, अदरक और हरी मिर्ची को। और साथ में हम डाल रहे हैं आठ से दस हम करी पत्ता को डाल लेंगे। तो इस तरह से ताज़ी फ्रेश हम करी पत्ता लिए हैं, इसमें डाल लेंगे। बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसे नाश्ते में। और फिर हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज। तो मैं रफली चॉप कर ली हूँ, इसमें डाल ले रही हूँ, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो हम ज़्यादा प्याज नहीं यूज़ करेंगे, बस एक मीडियम साइज़ का प्याज लिए थे, उसे डाल ले रहे हैं, क्योंकि हम लौकी से नाश्ता को बना रहे हैं। तो इसलिए हम प्याज को ज़्यादा नहीं डालेंगे, आप चाहे तो प्याज को स्किप भी कर सकते हैं। और प्याज को दो मिनट भूनने के बाद अब हम इसमें लौकी को डाल ले रहे हैं, ग्रेट किया हुआ लौकी को। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से लच्छेदार हमारा लौकी जो है ग्रेट हो चुका है। हम साथ में डाल ले रहे हैं प्याज के साथ में और अब हम इसे अच्छे तरीके से भून लेंगे। तो इसे हमें ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है सब्ज़ी को, बस हमें दो से तीन मिनट तक अच्छे तरीके से सौटी कर लेना है। और बस इसका कच्चापन चला जाए, इसलिए हमें दो से तीन मिनट तक अच्छे तरीके से भून लेना है। तो हम हाई फ्लेम पे लौकी को भून रहे हैं प्याज के साथ में और एक दो मिनट भूनने के बाद साथ में हम डाल दे रहे हैं एक ग्रेट किया हुआ गाजर। इससे नाश्ते में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और साथ में फ़ायदेमंद भी है। तो इसलिए हम लौकी में एक ग्रेट किया हुआ गाजर डाल रहे हैं और इसे हम अच्छे तरीके से भून लेंगे लौकी के साथ में। तो इसे हाई फ्लेम पे भूनें ताकि लौकी जो भी पानी छोड़े वो अच्छे तरीके से सोख हो जाए और जब हम नाश्ता बनाएँ तो कोई दिक्कत नहीं आए नाश्ते बनाने में। तो इस तरह से हम अच्छे तरीके से दो से तीन मिनट तक सब्जियों को हाई फ्लेम पे सौटी कर लेते हैं और फिर हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और आप देख सकते हैं हमारा सब्ज़ी जो है एकदम अच्छे तरीके से भून कर तैयार हो गया है। तो अब हम गैस से इसे नीचे उतार लिए हैं, इसे ठंडा करने के लिए पाँच मिनट तक छोड़ देंगे और पाँच मिनट बाद हम इसमें सूजी में डाल देंगे। और इधर हमारा सूजी जो है एकदम अच्छे तरीके से फूल कर तैयार हो चुका है और हमारा सब्ज़ी भी लगभग ठंडा हो चुका है। तो अब हम सूजी के साथ में सारे सब्जियों को डाल लेंगे पैन से। तो इस नाश्ते को बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, फटाफट से बनकर रेडी हो जाता है। तो आप चाहे तो इस बैटर को बना के पहले से रख लीजिए और फिर नाश्ते बनाने वक्त आप बनाइए तो बहुत ही जल्दी बनकर ये तैयार हो जाता है। तो आप देख सकते हैं सारी सब्जियों को हम सूजी के साथ में बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद थोड़ा सा फ्लेवर ऐड कर देंगे। तो हम आधी चम्मच से थोड़ा कम हम इसमें कूटी हुई काली मिर्च डाल लेंगे और साथ में हम डाल ले रहे हैं स्वाद अनुसार नमक और फिर इसमें हम डाल ले रहे हैं एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा और फिर इसमें हम आधी कटोरी पानी डाल ले रहे हैं क्योंकि हमारा बैटर जो है थोड़ा गाढ़ा है तो हम और आधी कटोरी पानी यूज़ कर ले रहे हैं इसमें और अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे। एकदम से गाढ़ा लटपट सा हमारा ये बैटर होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लिए हैं और ये थिकनेस आप देख सकते हैं, इतना ही थिक रखना है हमें बैटर को, एकदम से पतला नहीं करना है क्योंकि ये नाश्ता जो है लौकी से बन रहा है तो लौकी ऑलरेडी पानी छोड़ेगा। और एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, जब भी इस नाश्ते को बनाइएगा तो लास्ट में बनाने वक्त ही नमक ऐड कीजिएगा। और अच्छे से मिक्स कर लिए हैं, अब हम नाश्ते को बना लेंगे। तो एक पैन लेंगे, उसमें हम अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। साथ में हम दो पिंच डाल ले रहे हैं सफ़ेद तिल। ऑप्शनल है, आप बिना तिल का भी बना सकते हैं, लेकिन अगर तिल डाल के बनाएँगे तो आपका नाश्ता क्रंची बनकर तैयार होगा और साथ ही में देखने में भी अच्छा लगता है। अब हम तिल डालने के बाद दो कलछी हम डाले हैं बैटर को और बैटर डालकर हम अच्छे तरीके से पैन में फैला देंगे चारों तरफ़ से, किनारे किनारे से अच्छे तरीके से सेट कर लेंगे और फिर हम इसे ढक के पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे धीमी आंच पे पकने के लिए। और पाँच मिनट बाद हम ढक्कन हटा के देख ले रहे हैं, ऊपर से जब ये सूख जाए और नीचे से हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाए तो फिर हम इसे पलटी कर लेंगे और दोनों तरफ़ से गोल्डन ब्राउन होने तक इसे पकाएँगे अच्छे तरीके से। तो दूसरी तरफ़ पलटने के बाद अब हमें ढकने की ज़रूरत नहीं थी और आप देख सकते हैं कितने परफेक्ट तरीके से हमारा नाश्ता जो है बनकर तैयार हो गया है। तो एक कटोरी से हमारा दो नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। तो मैं इसे कट करके फिर सर्व करूँगी। तो इसे आप अपने मनपसंद शेप में कट कर सकते हैं। तो इसे मैं चार भाग में इस तरह से पिज़्ज़ा कटर से कट कर ले रही हूँ। आप चाहे तो चक्कू से भी इसे कट कर सकते हैं। और फिर इसे हम गर्मा गर्म चटनी के साथ सर्व करेंगे। तो आप देख सकते हैं एकदम से सॉफ्ट सा हमारा नाश्ता जो है बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे सर्विंग प्लेट में लगा ले रहे हैं। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना नहीं भूलिएगा। और इस तरह से अपने घर में लौकी और सूजी का नाश्ता बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और साथ में हेल्दी भी। तो मैं मिलूँगी आपको एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।